वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का studyforcivilservices में। ये है हमारी वर्ल्ड ज्योग्राफी क्लास और जो वर्ल्ड ज्योग्राफी क्लास में हमारा टॉपिक चल रहा है वो है कृषि। पिछले दो लेक्चर्स में हम इसको ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। पहले लेक्चर में हमने देखा कि दुनिया भर में कृषि क्षेत्रों को कितने हिस्सों में बांटा गया है, ठीक है। विश्व के किसी हिस्से में अगर इंपॉर्टेंट मिट्टी पाई जा रही है, जैसे टेरारोसा ब्राजील में मिलती है, तो उसको हमने देखा। फिर हमने देखा दुनिया भर में स्थानांतरित कृषि के नाम, वो मैंने बहुत अच्छे से बताया। भारत में भी जो बहुत सारे नाम है उसको भी मैंने डिस्कस किया। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जाकर के देख लीजिए, क्योंकि सारे वीडियो आपस में कनेक्टेड है। अगर आप इसको स्किप करके देखेंगे तो आपको कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है, ठीक है। तो सारे वीडियोस देखिए। आज हम आगे बढ़ेंगे और सीधे-सीधे, अ, फसलों की बात करेंगे। पहला फसल है हमारे पास चावल, राइस। देखो, चावल मुख्यतः एशिया के मानसूनी प्रदेशों में बोई जाने वाली फसल है। चावल उत्पादक देशों में जनसंख्या घनत्व अधिक होने के कारण स्थानीय उपभोग के लिए चावल की मांग अधिक है। देखो, एक आपको फैक्ट बताता हूं मैं। अगर कभी आपसे पूछे भारत की सर्वप्रमुख खाद्य फसल कौन सी है, तो जैसे आप देखोगे कि उत्तर भारत में ज़्यादातर गेहूं खाया जाता है मोस्टली। तो हम लोगों को खासकर जो उत्तर भारतीय उनको ऐसा लग सकता है, जिसने खैर तैयारी नहीं की है उसको ऐसा लग सकता है, जो पढ़ा है उसे तो खैर पता है। नॉर्मल आप अगर किसी से सवाल पूछोगे उत्तर भारत में कि बताओ सबसे प्रमुख खाद्य फसल क्या है, तो वो बोलेगा गेहूँ है, क्योंकि हमारे यहाँ ज़्यादातर गेहूँ का इस्तेमाल होता है। गेहूँ है, गेहूँ से आटा बनाते हैं हम लोग, मैदा बनाते हैं, बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं। लेकिन अगर पूरे भारत स्तर पर आप देखोगे तो पूरे भारत की सबसे महत्वपूर्ण खाद्य फसल गेहूं नहीं है, ध्यान रखना, चावल है। गेहूं बस उत्तर भारत में ही ज़्यादातर खाया जाता है, लेकिन चावल उत्तर भारत में तो खाया ही जाता है। इसके अलावा दक्षिण भारत में भी चावल की खपत बहुत ज़्यादा है। दक्षिण भारत के लोग मछली चावल खाते हैं, डोसा बना के खाते हैं, ये सब किससे बनता है? चावल से ही तो बनता है, है ना। इडली खाते हैं, सांभर खाते हैं। सांभर तो खैर अलग चीज़ है, बट इडली चावल से ही बनता है। अगर आप लोगों ने ट्राई किया होगा तो आपको पता होगा, ठीक है। तो चावल सबसे महत्वपूर्ण फसल है, ध्यान रखना, ठीक है। अतः अब चूंकि मांग अधिक है तो अतः चावल का बड़ी मात्रा विदेशी व्यापार के लिए उपलब्ध नहीं है, यानी लोकल लोग इसको खा डालते हैं क्योंकि डिमांड ही इतनी ज़्यादा है। यहाँ चावल की खेती के लिए महत्वपूर्ण क्षेत्र अगर आप देखोगे तो कौन-कौन से हैं, ये है, अ, यांगसी क्यांग, सी क्यांग तथा जेचवाच, अ, जेचवान, जो कि बेसिकली चाइना में है, ठीक है। इंडोनेशिया का जावा द्वीप चावल की खेती के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। भारत बांग्लादेश के गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा क्षेत्र में जलोढ़ मिट्टी, भारी वर्षा तथा नदियों के जल की उपलब्धता चावल के उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण कारक है। अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान मनीला फिलीपींस में है, मनीला फिलीपींस की राजधानी है, ध्यान रखना। अब और देख लीजिए कौन-कौन से इंपॉर्टेंट एरियाज हैं।
गंगा का डेल्टा है, इरावदी का डेल्टा, यहाँ पे चावल बहुत उगता है, मेनाम का डेल्टा है, मेकांग का डेल्टा है, वियतनाम तट है, ताइवान है, यांगसी की क्यांग है, दक्षिण कोरिया, जापान, फिलीपींस, जावा और श्रीलंका। ये बेसिकली प्रमुख चावल उत्पादन देश है या क्षेत्र है, यहाँ पे चावल होता है। आगे देखो, आगे हमारे पास गेहूँ वीट, इसका मूल स्थान क्या है? तुर्की है, ध्यान रखना, ठीक है। गेहूँ के पौधे में अनुकूलनशीलता बहुत अधिक होती है, इसीलिए यह साइबेरिया से लेकर उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों तक उपजाया जा सकता है, यानी ये अपने आप को बहुत अच्छे से संभाल सकता है, पौधा अपने आप को संभाल लेता है, इसी वजह से इसे ज़्यादातर क्षेत्रों में उगा लिया जाता है। ऋतु के अनुसार गेहूँ की दो फसलें होती हैं बेसिकली। पहला है शीत ऋतु का गेहूँ, जहाँ पर ग्रीष्म ग्रीष्म ऋतु पाई जाती है, और बसंत ऋतु का गेहूँ जहाँ पर शीत ऋतु अत्यंत कठोर होती है, ठीक है, ध्यान रखना। अति आर्द्रता के फलस्वरूप गेहूँ में रेड रॉट नामक रोग लग जाता है। रेड रॉट रोग गन्ने में भी लगता है, ध्यान रखना। और मैं आपको बता दूं, अभी गर्मी चल रही है तो आप लोग गन्ने का जूस पियेंगे ही, तो कभी आप ध्यान देना, जो गन्ने का जूस आपको पिलाया जा रहा है, जो गन्ना उस मशीन में डाला जा रहा है, आप ध्यान देना, बहुत सारे केसेस में ऐसा मिलेगा, नब्बे परसेंट केस में आपको ऐसा मिलेगा कि जो गन्ना मशीन में डाला जा रहा है ना, वो गन्ना अंदर से आप देखेंगे हल्का सा लाल होगा, ध्यान से देखना। तो उस गन्ने में रेड रोट रोग है, लाल सड़न रोग है जो गन्ने में होता है, और हम लोग वही जूस मस्त आराम से पी जाते हैं और कुछ होता भी नहीं है, ये भी है तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ ध्यान रखना, अगर गन्ने में वो लाल रंग का निशान है तो वो रेड रॉट का है, ध्यान रखना, लाल सड़न है। चीन व भारत के मैदानी भागों में गेहूँ का पर्याप्त उत्पादन होता है। यूक्रेन के स्टेपी प्रदेश की चरनोजम मिट्टी में तथा यूएसए के प्रेयरी घास के मैदानों में गेहूँ की अच्छी उपज होती है। अर्जेंटीना का पंपास क्षेत्र भी गेहूँ का प्रमुख उत्पादक क्षेत्र है। यूरोपीय देशों में फ्रांस ही एकमात्र ऐसा देश है जो स्थानीय मांग की पूर्ति के साथ गेहूँ का निर्यात भी करता है, ठीक है, ध्यान रखना। आगे देखिए, कौन की बात होगी, मक्का की बात होगी। मक्का का मूल स्थान क्या है? दक्षिणी मैक्सिको। यह उपोष्ण कटिबंध का पौधा है तथा मुख्य रूप से 50 डिग्री उत्तर तथा 40 डिग्री दक्षिणी अक्षांशों के बीच पाया जाता है। विश्व में मक्के का लगभग आधा उत्पादन यूएसए करता है, ध्यान रखना। कभी पूछे मक्के का सबसे ज्यादा प्रोडक्शन कहाँ होता है? यूएसए होता है, यूएसए में। यह एक उभयलिंगी पौधा है जिसके प्रोटीन को जैन कहा जाता है। ये सारे फैक्ट हैं जो पेपर में आ चुके हैं, इसीलिए आपको यहाँ बताए जा रहे हैं। आगे देखो, आगे है चाय। यह एक महत्वपूर्ण पेय है जो सदाबहार पौधे की कोमल पत्तियों से तैयार की जाती है। इसकी बागानी या रोपण कृषि की जाती है। भारत तथा श्रीलंका में काली चाय, तीन चीन तथा जापान में हरी चाय तथा ताइवान में ओलंग चाय प्रसिद्ध है। ग्रीन, ग्रीन टी तो खैर हमारे यहाँ भी आ गई है, है ना, लोग बहुत इसको पीते हैं, कहते हैं वो ऐड आता है, उसमें एक हीरोइन है, उसका मुझे नाम याद नहीं आ रहा, शक्ति कपूर की बेटी श्रद्धा कपूर, वो कहती है कि ग्रीन टी पीजिए, अपना वजन घटाइए। तो ये हमारे यहाँ भी प्रचलन में है। लिखा हुआ है भारतीय चाय विश्व की सर्वोत्तम कोटि की है, इसमें कोई डाउट नहीं है, ध्यान रखना, भारत की चाय बहुत अच्छी क्वालिटी की है। आगे देखो, आगे कहवा, यह भी चाय की भांति कृषि का उत्पाद तथा महत्वपूर्ण पेय पदार्थ है, रोपड़ कृषि का उत्पाद है। कहवा की तीन किस्में होती हैं, ठीक है, लाइबेरिया कॉफ़ी अरेबिका या कॉफिया रोबस्टा, यानी लाइबेरिया, अरेबिका और रोबस्टा, ये बेसिकली तीन यहाँ पर किस्में होती हैं। ब्राज़ील में साओ पाउलो का, साओ पाउलो को विश्व का कहवा पात्र कहा जाता है, ध्यान रखना ब्राज़ील का साओ पाउलो। कोलंबिया तथा इंडोनेशिया के जावा द्वीप में कहवा उत्पादन की आदर्श भौगोलिक दशाएं पाई जाती हैं। अल्टा वेरा पाज उत्तरी ग्वाटेमाला का एक मौका कहवा यमन के लाल सागर के तटीय भाग में उत्पन्न होने वाला उच्च कोटि का कहवा है। आगे देख लो, आगे है गन्ना। <clears throat> गन्ना मुख्य रूप से उष्णकटिबंधीय आर्द्र जलवायु की फसल है, जिसका उद्भव क्षेत्र पूर्वी तथा दक्षिणी पूर्वी एशिया माना जाता है। यूरोप के देशों को इसका ज्ञान अरबों ने कराया। भारत के अलावा Brazil, Cuba, Hawaii, Fiji, Mauritius आदि देशों में भी गन्ने का उत्पादन होता है। आगे देखिए, आगे है कोको। उष्णकटिबंधीय वनों में काकाओ नामक वृक्ष उगते हैं, जिनके फलों के बीजों को कोको कहा जाता है। इस वृक्ष का मूल स्थान लैटिन अमेरिका का उष्णकटिबंधीय भाग है। कोको दो प्रकार का होता है, पहला है क्रिडलो और दूसरा है Forasteiro. Ivory Coast, Brazil, Ghana तथा नाइजीरिया इसके प्रमुख उत्पादक देश हैं। आगे देखो कॉटन, कपास। कपास मालवेसी कुल का पौधा है, पेपर में पूछा जा चुका है ये फैक्ट, ध्यान रखना। भारत को कपास का जन्मदाता माना जाता है। बेसिकली हड़प्पन सभ्यता में, हड़प्पन सिविलाइजेशन में इसका सबसे पहला प्रूफ मिला था। रेशों की लंबाई के आधार पर कपास की अनेक किस्में होती हैं। सबसे उत्तम किस्म का कपास की लंबाई पाँच सेंटीमीटर से अधिक होती है। कपास की यह किस्म यूएसए और वेस्ट इंडीज में पैदा की जाती है, इसे द्वीपीय कपास कहते हैं। द्वितीय कोटि के कपास की लंबाई तीन दशमलव सात पाँच से पाँच सेंटीमीटर तक होती है। इसका प्रोडक्शन नील नदी की घाटी तथा पूर्वी सोवियत संघ से अलग हुए देशों में किया जाता है। इसे मिस्री कपास भी कहते हैं। ढाई से तीन दशमलव सात पाँच सेंटीमीटर लंबी कपास को उच्च भूमि की अमेरिकी कपास कहा जाता है। छोटे रेशे वाली कपास ढाई से तीन दशमलव सात पाँच सेंटीमीटर से छोटी होती है, जिसे भारतीय कपास कहते हैं। उत्तम गुणवत्ता होने के कारण मिस्र की कपास को व्हाइट गोल्ड कहा जाता है, ध्यान रखना, सफेद सोना कहते हैं। आगे देखिए, आगे है नेचुरल रबर। यह अमेजन बेसिन में जंगली रूप से उगने वाले हेविया ब्राजीलियंस नामक वृक्ष के दूधनुमा द्रव, जिसे लेटेक्स कहा जाता है, उससे बनाते हैं। यह अत्यधिक उष्ण दशाओं में उत्पन्न होने वाला, यद्यपि अमेजन बेसिन इसका मूल स्थान है, परंतु वर्तमान समय में दक्षिण पूर्वी एशिया में भी इसका उत्पादन होता है। ठीक है, हाँ, और देखो जरा, और है थाईलैंड, इंडोनेशिया, वियतनाम इसके प्रमुख उत्पादक राष्ट्र हैं रबड़ के। भारत में यद्यपि भौगोलिक रूप से प्राकृतिक रबड़ के उत्पादन हेतु अधिक अनुकूल जलवायु नहीं है, तथापि विश्व में चौथा सबसे बड़ा उत्पादक तथा दूसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता है भारत। यूएसए अमेरिका इसका प्रमुख आयातक देश है, यानी अमेरिका इसका प्रमुख आयातक देश है। विश्व में पारा किस्म का रबड़ सबसे उत्तम माना जाता है। तो ये हुए हमारी प्रमुख फसलें, आगे और भी है, उसको हम देखेंगे अगली क्लास में। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए और हमारे किसी भी पेड ग्रुप से जुड़ने के लिए इन दिए गए नंबर्स पर कॉल करिए। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।